लोटस सायर्वेदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूं उत्पल चौधरी आज हम बात करेंगे पिस्ता पिस्ता के बारे में पिस्ता पोशक तत्तों से भरपूर होता है पिस्ता के पिस्ता में बिटामिन बीशिक्स प्रोटीन फाइवर कैल्सियम और आईरन प्रिचुर मात्रा में पाए जाते हैं इसके अलावा पिस्ता में मैंगनिसियम फॉस्फरस सोडियम पोटेसियम कॉपर और एंटी ऑक्सिडेंट भी मौझूद होते हैं पिस्ता का सेवन स्वास्त के लिए बहुत फायदे होता है रोजाना पिस्ता खाने से कई बिमर्यों और स्वास्त समस्याओं में फायदा मिलता है आम तोर पे लोग पिस्ता का सेवन सीध्य तोर पर करते हैं या इसे भीगो कर खाते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि पिस्ता को दूद में उबाल कर खाने के सेहत के सेहत के ल दूद और पिस्ता के फाइदे के बारे में या फिर दूद में पिस्ता खाने के फाइदे क्या है तो सबसे फाइदा है आपकी मास्पेसियों को मजबूत बनाता है पिस्ता और दूद का सेबन मास्पेसियों के लिए लापकारी हो सकता है दूद में मौजूद पिस्ता उबालकर खाने से मास्पेशिया मौजूद बनती है दूद और पिस्ता में काफी मातरा में प्रोटीन होता है जो मास्पेशियों को मजबूत बनाने में मदद करता है इसके निवित सेमें से मास पिस्यों के दर्द और सूजन में भी रहात मिल सकती है हड्या मजबूत होती है दूद में पिस्ता उबाल कर खाने से हड्या मजबूत होती है दरहसल दूद और पिस्ता में कैलसियम, मैंगनेशियम, भरपूर मातरा में पाये जाते हैं जो हड़्ियों के लिए बहुत फाइदेबनanting होते दूद में पिस्ता को अबाल कर सेवन करने से जोडो और हड़्ियों में दर्थ की संस्या दूर हो सकती है निमित रूप से दूद और पिस्ता खाने से अर्थ राटिस जैसे बिमारियों के जोकिम को कम करने में मदद मिलती है लगातर लैपटॉप और मोबाइल का इस्तेमाल करने से आखों पर निगेटिव प्रभाव पड़ता है ऐसे में आखों को स्वस्त रखने के लिए आप दूद और पिस्ता का सेवन कर सकते हैं दूद में पिस्ता उबाल कर पीना आखों के लिए बहुत पाइदेबंद होता है दरसल दूद और पिस्ता में भरपूर मातरा में बिटामिन A पाया जाता है इसका सेवन करने से आखों की रोशनी में बहुत तेज होती है रोज़ाना दूद और पिस्ता सेवन करने से आँखों को लंबे समय तक फाइदा पहुंचता है और स्वस्त रखने में मदद करता है इसका अगला फाइदा है दूद और पिस्ता का सेवन दिल की सहित के लिए बहुत फाइदेबंद होता है दूद और पिस्टा में antioxidant की भरपूर मातरा पाई जाती है जो cholesterol को कम करने में मदद करता है दूद में पिस्टा उबाल कर खाने से दूद की बिमारियों के जोखिम को कम करने में मदद मिलती है अगर आप अपने दिल को healthy रखना चाहते हैं तो निमित रूप से दूद और पिस्ता का सेवन करें इसका अगला फाइदा है पिस्ता और दूद का सेवन डाइबेटिस के मरीजों के लिए भी फाइदेबंद हो सकता है दूद में पिस्ता उबाल कर खाने से बिलड सुगर लेबल को कंट्रोल करने में मदद मिलती है दरहसल पिस्ता का ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम होता है और इसमें फाइबर की उच्छ मातरा पाई जाती है निमित रूप से दूद और पिस्ता का सेवन करने से डियाबेटीज के जोखिम को कम करने में मदद मिलती है तो यह था हमारा आज का वीडियो आपको कैसा लगा अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्क्राइब नहीं किया तो सब्क्राइब कर लें और बेल आइकोन की आप घंडी बजा दें जिससे हमारे आने वाली सब्क्राइब वीडियो सब्सक्राइब आक्वास पोछें धन्यवाद